खबर koriya के चनवारी डांड से, जहां केंद्र सरकार की ओर से मिलने वाला राशन गबन किया गया है। आरोप है कि सरकारी उचित मूल्य की दुकान पर हितग्राहियों को अप्रैल और मई में 10 से 15 किलो चावल कम दिए गए, जिसकी शिकायत मनेन्द्रगढ़ एसडीएम से की गई। एसडीएम ने जांच के बाद कार्रवाई का भरोसा दिया है। इससे पहले भी इस राशन दुकान में गड़बड़ी मिलने पर एसडीएम ने कार्रवाई की थी। अब दोबारा निःशुल्क चावल सोसाइटी संचालक पर घोटाले का आरोप लगा है।
कि ये कम दिया है तो फिर बोले हैं तो फिर ला के रे बारह किलो दिए हैं।
घर में ला कर दिया?
घर घर में ला के दिए हैं।
कब दिया है?
ये ला थे दस ग्यारह तारीख का दिए हैं।
आठ नौ लोग दस लोगों का राशन, अभी मेरे पास कुछ लोगों की वीडियो भी है और यहाँ के लोग भी हैं, उनके राशन कार्ड भी है मेरे पास। आठ दस लोगों का राशन गबन किया गया। और मैं ज़्यादा लोगों से पूछा ही नहीं हूँ, बारह पंद्रह लोगों से ही पूछा हूँ, जिसमें से आठ दस लोगों का गबन हुआ है। पूरी चनवारी डांड में तकरीबन पाँच सौ प्राथमिक कार्ड हैं और ले दे के छः सौ सात सौ कार्ड हैं। मेरे को तो लगता है तीन चार सौ कार्डों में गबन हुआ होगा।
बालोद में जिला मुख्यालय में बिना पंजीयन संचालित पैथोलॉजी लैब संचालक के खिलाफ कार्रवाई की गई। स्वास्थ्य एवं राजस्व विभाग की टीम ने संयुक्त रूप से कार्रवाई करते हुए लैब को सील कर दिया। विभाग की इस कार्रवाई से जिले में हड़कंप मच गया। बिलासपुर में ऑनलाइन साइबर ठग काफी सक्रिय हो गए हैं। ठगी के अलग अलग तरीकों को अपनाकर ये ठग लोगों को अपना शिकार बना रहे हैं। अब ये ठग बिजली उपभोक्ताओं को बिजली बंद के साथ ही अलग अलग तरह के मैसेज मोबाइल पर भेजते हैं, जिसमें लोगों को तत्काल कॉल करने के लिए कहा जाता है। मैसेज में दिए गए नंबर पर कॉल करने के बाद कुछ ऐप डाउनलोड करने को कहा जाता है। अब बिजली विभाग के साथ ही पुलिस ने भी लोगों को अलर्ट रहने की सलाह दी है। दो दिनों के अंदर ठगी के चार मामले सामने आए हैं, जिनसे करीब सवा सात लाख रुपए की ठगी की गई। अधिकतर रिटायर्ड लोगों को गिरोह ने अपना निशाना बनाया है। विद्युत विभाग ने इसकी शिकायत पुलिस विभाग से भी की। इधर उपभोक्ताओं और बिजली विभाग से मिली शिकायत के आधार पर पुलिस ने मामलों में धोखाधड़ी का केस दर्ज कर लिया है। इसके साथ ही साइबर की टीम को इसकी जांच के निर्देश के साथ अलर्ट किया गया है, ताकि बिजली बिल के नाम से ठगी करने वाले इस गिरोह का पर्दाफाश किया जा सके।
दिनों से बिजली कट जाएगा, आपने बिल पेमेंट नहीं किया है, ऐसा मैसेज करके और उस पर एक नंबर फ्लैश होता है जिस पे कॉल करने से सामने जो फ्रॉड है उसके द्वारा पीड़ित का मोबाइल में एनी डेस्क या टीम व्यूअर ऐप डाउनलोड करा दिया जाता है और उसके माध्यम से उसके सारे क्रेडेंशियल्स ले लिए जाते हैं और उसके बैंक अकाउंट को हैक करके उससे पैसे विड्रॉल कर लिए जाते हैं। इस।
भोपाल के खतरनाक गैंगस्टर मुख्तार मलिक के इलाज के दौरान मौत हो गई। दो दिन पहले राजस्थान के भीमसागर में मछली के ठेके को लेकर गैंगवॉर हुई थी, जिसमें गोली लगने से मुख्तार गंभीर रूप से घायल हो गया और जंगलों में जा छिपा था। जानकारी मिलने पर पुलिस ने मुख्तार मलिक को अस्पताल में भर्ती कराया।